येस बच्चा वेलकम बैक तो आपका अपना चैनल शेपर एडुकेशन मैं आपका दोस्त आप कमेंटर और सी ए मोह हित्ता पड़िया और हम लोगों ने लास्ट वीडियो में देखा था अगर आपने अभी तक लास्ट वाला वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले जाके वीडियो पूरा कीजे प्रीज क्योंकि उसका बेज बहुत इंपोर्टेंट है इस वीडियो को डिटेल में समझने के लिए तो अगर आपको वो नहीं आता तो प्रीज पहले वो देखिए फिर यहां आईए तो यह जादा अच्छे से समझ मायाएगा बढ़ अगर आपको मीडियो आच्छे से आता है तो यह वीडियो आपके लिए 100% है इस वीडियो के अंदर में आगे मीडियो की फैमिली के तीन-चार और नए फॉर्मुलेस को डिसकस करने वाला हूं साथ साथ मैं आपके साथ में इस पर्टिकुलर चाप्टर के कुछ समझ भी करूंगा जिससे आपको उन फॉर्मूलोस का थोड़ा सा क्लारिटी आजा है राइट इनफ आपको क्या करना है एस उज्वल आपको सिर्फ मेरे साथ बने रहना है वीडियो के एंड तक इस वीडियो के एं आप लोग अपने स्क्रीन क्लियर दिखने चाहिए चले आजाते हैं फटाफट हमारे आज के काम पर आज मैं स्टार्ट करने वाला हूं about three different members of median family हमने पढ़ा था last median median के अंदर होता था जहां पर हम पूरे observation को दो पार्ट में डिवैड करते तो median का मतलब का central most observation 50% यहां 50% य यहां exactly बीच वाले observation को median कहा जाता था अब वो इस family की तीन पार्ट और है एक है kautile एक है decile और एक है percentile again these are same as median formula same है थोड़ा सा difference रहेगा solve करने की technique से थोड़ा सा formula में changes करो आपके लिए पूरा का पूरा topic easy रहेगा तो चलिए मैं आपको help करूंगा आज तीन नए topic सीखने में that is kautile then second is decile and the last one is percentile right चलिए अब median क्या करता है median आपके data को दो पार्ट में डिवाइड करता है इसलिए divided by 2 होता है formula के अंदर कोटाइल आपके data को चार पार्ट में डिवाइड करता है 25% इच इसलिए formula के अंदर हम लोग करते है यहाँ पे divided by 4 formula में क्या आएगा भईया divided by 4 आएगा वैसे ही decile आपके data को 10 पार्ट में डिवाइड करता है 10 parts इसलिए formula में आता है divided by 10 और percentile आपके data को 100 पार्ट में क्या आएगा भईया यहाँ पे यहाँ आएगा divided by 100 याद रहेगा सो हमने क्या देखा हमने दिखा एक बंदा आपके कोटाइल क्या करेगा डिवाइड बाइड पार्ट इस तरीके से हमारा basic basic median की family के तीन category और डिवाइड होते है इसलिए median टू-पार्ट कोटाइल फोपार्ट डेसाइल 10 पार्ट एंड परसेंटाइल 100 पार्ट इसलिए median एक होता था एम कोटाइल 3 होंगे Q1 Q2 Q3 डेसाइल 9 होंगे D1 से लेके D9 अब परसेंटाइल 99 होंगे P1 से लेके P99 तक right enough अब फॉर्मिले जो मीडियन के थे इन ती 2 आता है और इधर भी 2 आएगा थोड़ा सा मैंने खांड कर दिया है तो इधर भी फॉर्मिले में 2 आएगा right तो यहां पे हर फॉर्मिले में 2 आता है जबकि यहां पे सारे फॉर्मिले में आएगा 4 4 4 यहां पे सारे फॉर्मिले में आएगा 10 10 10 और यहां पे सारे फॉर्मि में changes करना पड़ेगा बाकी same formula are of median कोई भी changes नहीं है मतलब एक तरीके से अगर आपको median आता है सर्थ दो सम कर लो कॉटाइल डेसल परसेंटाइल के आपको उसके आगे कुछ भी नहीं करना पड़ेगा चलिए मैंने आप लोग के लिए दो सम यहाँ पर ready किये हैं स्टार्ट करेंगे illustration number 25 of your textbook इस particular illustration में आपको सेम वही करना है जो आप median में करते हो हमें सबसे पहले observations दिये वे हैं मैंने आपको median में सिखाय तक क्या करने का बिटा दो बाते arrange and CFI सबसे पहले observation को arrange करो और अगर frequency हो तो उनको cumulative frequency आपको निकाननी पड़ेगी आपको cumulative frequency बनानी पड़ेगी in the given case there is no frequency therefore हम खाली इन observations को arrange करेंगे मैंने कहा था ascending descending जैसे करना करो median में फर्क नहीं पड़ता अब फर्क पड़ेगा अब फर्क पड़ेगा descending करने मत जाना मैंने आपको median वाले वीडियो में भी कहा था कि आप कहोगे कि सर क्यों descending करेंगे तो भी median का answer तो same ही रहेगा 100% रहेगा बट आगे नहीं रहेगा इसलिए मैंने वुस वीडियो में आपको कहा था कि कुछ भी हो जाए ascending की करो habit create हो जाएगी और यह मैं सोचना कि सर को नहीं आता है सर खाली नाम के चार्ड अकाउंटेंट है रहीट सो मुझे आता है फिल भी मैंने आपको ascending इसलिए क कहा था जिससे आपका quartile decile or percentile easy हो जाए ठीक है बच्चा चलिए तो सबसे पहले मैं मेरे given observations को arrange करूँगा my first job is to arrange और हो सकता है यह एक particular page पर पूरा कप पूरा आंसर ना है मुझे next page लेना पड़े इसलिए अगर आपके पास textbook हो तो textbook लेकर बैठो इसलिए टेक्सबूक फ्री एवेलेबल ए ओनलाइन आप आराम से गुजराद बोड की website पर जाके फ्री में पूरी देटा हमारे पास start 32 पर है and 54 पर है मैंने arrange करना start करूँगा पहला आएगा 9 देन 10 देन अगें 10 देन 14 देन 28 उसके बाद में 29 31 32 40 47 53 54 60 62 63 67 71 80 96 and 148 148 148 दन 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 तो इसके साथ में मैंने मेरे सारे observations को arrange कर लिया प्लीस टोटल करके दोनों को calculate करके देख लेना number of observations बराबर है change नहीं हुए है यहाँ पर आपकी पास total 20 observation है तो नीचे वाले भी गिल लेना वापस से 20 आ रहे है के नहीं आ रहे है आपने को observation गलत कॉपी नहीं कर लिया हो ओके चलिए आप में को सबसे पहले क्या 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 निकालना है question में मुझे कहा गया है आपको निकालना है q1 आपको निकालना है d7 और आपको निकालना करता है पी 40 is equal to 40 and plus 1 by 100 observation ठीक है बच्चा मैंने कहा था यहां पर पर्क पड़ेगा सिर्फ कॉटायल में 4 डेसल में 10 और परसेंटायल में 100 फिर जो कहा है उससे मल्टिप्लाइ कर तो आपका फार्मिला सेम एस बीडिया ना नत्तिक दी ओके फाइंट यहां पर हमें पता है एन है हमारे पास 20 20 plus 1 divided by 4 जिसका आंसर लग बग लग बग आने वाला है 5.25 observation क्या रहा है भया 5.25 observation कैसे करना है हमने सिखा था जब भी 5.25 आ रहा है पॉइंट के आगे वाले को अलग कर दो that is 5th observation plus point के पीछे क्या है 0.25 of 5 के बाद में क्या आता है भया 6 तो करेंगे हम 6th minus 5th observation ठीक है चलो अब देखो भया 5th observation कौन सा है 1 2 3 4 5 5th observation is 28 तो यहां आ जाएगा 28 plus 0.25 of 6th observation is 29 that is 29 minus 28 solve करूंगा तो आ जाएगा 28.25 this is my answer for q1 यहां पर मेरा q1 समाप्त होता है finish होता है दियंड होता है चली d7 पर आते हैं d7 का formula भी सेम है 7 20 plus 1 by 4 that is 7 21 by 4 solve करने पर इसका answer आपको मिलेगा 14.7 आप solve कीजेगा आपका answer आएगा 14.7 sorry मैंने 4 किया यहां पर 10 करना है आपका answer आएगा 14.7 क्योंकि 2.1 into 7 होता है 14.7 ठीक है चलिए तो वापस से सेम करेंगे point के आगे वाला अलग that is 14th observation plus 0.7 of 15th observation minus 14th observation solve करूंगा मैं तो 14th observation कौन सा होगा गिनते हैं यह 5 6 था 7 8 9 10 11 12 13 and 14 मेरा 14th observation is 62 plus 0.7 of 62 के बाद मैं आ रहा है 63 तो 63 minus 62 that is my answer is 62.7 this is my answer for d7 अब बात करेंगे percentile की again same formula 20 plus 1 by 100 so it goes to 40 21 by 100 right enough अगर हम इसको multiply करेंगे हमारा answer हमें मिलने वाला है 8.4 observation चलो भाईया solve करें इसको वापस से same point के आगे वाला अलग that is 8th observation plus 0.4 of 9th minus 8 okay done 8th observation कौन सा भाईया 5 6 7 8 8th observation आ रहा है मेरा 32 तो 8th observation 32 plus 0.4 of 40 minus 32 9th observation is 40 so 40 minus 32 solve करने भें मिलेगा 32 plus 3.2 your answer goes to 35.2 I hope there are no calculation error right so इसके साथ ताथ आपका एक illustration खतम हुआ हम लोग इलस्ट्रेशन आप 25 पूरा किया जिसमें मैंने आपको कॉटाइल मैंने आपको डेसाइल और मैंने आपको पर्सेंटल तीनों निकालना सिखाया है बचे एक बात हमेशा तिध्यां रखना statistics is never tough stats कभी tough नहीं होता stats सिर्फ थोड़ा सा लिबरस होता है थोड़ी सी मजदूरी करवाता है तो अगर आप अपना concentration खाले सम पर रखो calculation error ना करो सिर्फ स्टैट्स में 99 ने आपको पूरे 100 परसेंट माक्स आएंगे confirm it is very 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 easy right बचा so this was my illustration 25 मैंने कहा था आपको प्रॉमिस क्या था दो सम करवाओं बसर एक मैंने करा दे आपको अग्रूब्ड का एक मैं आपको करा दूंगा ग्रूब्ड का और यह दोनों होते ही आपके यह तीनों topic एकदम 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 खतम हो जाएंगे ठीक है चलिए आपको यहाँ परैक्रवेंसी बनाना पडरेगा तो यह हमें सी एफाई बनाना यहोगे हैं सबसे पहले तो ass question copy कर देते हैं चलिए मैं question copy कर현 को हमें दे रहा है सबसे पहले मैं इनको लिख सकता था बट मैं क्लास लिख रहा हूं मैं पूरा सेम कॉंटेंट नहीं लिख रहा हूं मिल कॉंटेंट लिखने की जगे मैंने यहां पर लिख दिया क्लास मेरे पास क्लास है 485 से लेके 490, 490 से लेके 495, 495 से लेके 500, 500 से लेके 505, 505 से लेके 510 मुझे फ्रिक्वेंसी दिए वे हैं 5, 21, 33, 23 और 8 अब मुझे निकालना है C, F, I पहले का से 5 प्लस 21 इस 26, 26 प्लस 33 इस 59, 59 प्लस 23 इस 82 और 82 प्लस 8 इस 90 देफोर फ्रिक्वेंसी विल भी 90 चलिए इतना तो हो गया हमारा काम अब बहुत एजियर कुछ नहीं करना है आपको honestly मैं Q3 निकालना सिखाऊंगा तो बाकी सब आपको आता और प्लीज इसको पहले अच्छे से कीजिए वन्हां आपको नहीं आएगा कॉटाइल इस वरी वरी इंपोर्टेंट फॉर डिस्पर्शन प्लीज मेक शॉर चलिए सबसे पहले निकाल यह तो भाया हमारा बेजिक दब्बा हो गया ठीक है कहा जा रहे है रुक जाओ रुको इदर रुको यह हमारा बेजिक बॉक्स हो गया इसमें से हमें बाकी सार इं इन दोनों के बीच में आ रहा है तो नीचे वाली क्लास हो जाती है मेरी नीचे वाली जो यह क्लास होगी इद बिकम्स माइक कॉटाइल क्लास क्यूठी क्लास रएट चलिए क्यूठी क्लास मिलगे यह आपको बच्पन वाला फॉर्मिला पूरा याद करके लगाना है मैंने आपको सिखाया था याद होना चाहिए फोड़ा से उपर जगे देखके मैं लगाता हूँ जिस से मेरे प 4 आया था मेरा 67.5 CFI हम लेते हैं preceding class की और FI हम लेते हैं given class की और class length हमारा है 5 ठीक है बच्चा इसको solve करने पर आपको Q3 का answer मिलने वाला है 501.85 this must be your final answer for Q3 बहुत simple है बहुत बहुत easy है कुछ नहीं करना है बहुत मज़े से आपका हो जाएगा आपको ज्यादा जोर भी नहीं पड़ेगा that's 100% sure ठीक है बच्चा चलिए मैं आपको मानता हूं मैं ऐसा समझता हूं कि आपको यह पूरा अच्छे से समझ में आया होगा अगल आपको भी पेज चेंज करने का प्रॉब्लम नहीं रहेगा सो यहां मैं निकाल रहा हूं सबसे पहले मुझे निकालना है डी टू डी टू कैसे करूंगा फॉर्मिल आपको पता है 2N by 10 जहां पर N था मेरा 90 divided by 10 is 9 into 2 is 18th observation राइट बच्चा 18th observation कि इन दोनों की बीच मारा ध् दी टू क्लास राइट चलिए सॉल्फ करूंगा मैं आपके लिए जहां पर मेरा डी टू का फॉर्मिला रहेगा डी टू इस इक्वल टू एल प्लस 2N by 10 माइनस सी एफाई अपान एफाई इन्टू सी डने वाई चलिए सॉल्फ करेंगे इसको लोर बाउंडरी पॉइंट ह है मेरा 490, 2N by 10 हमने निकाला था 18, CFI of preceding class is 5 and FI of given class is 21 into common difference that is class length is 5, जब मैं इसको solve करूंगा मेरा आंसर आएगा 493.1 ठीक है बाईया तो इसके सास्तात हमारा D भी खतम हो गया, इसके सास्तात हमारा D वाला portion भी खतम हो जाता है यहां तक आपको अच्छे से समझ मारा को difficulty कोई problem नहीं है, ठीक है बाईया चलिए, इसके सास्तात मेरा यह भी खतम हो गया, अब मैं थोड़ा सा आगे बढ़ूंगा थोड़ी और जगे बनाते वे, थोड़ी से और जगे create कर ले तो मैं अपने लिए, ओके, थोड़ा सा मैं 20 upon 100, multiply करूंगा 55 को, so मेरा answer आजाएगा, sorry, 90 upon 100, which goes to 0.9, in 55 into 0.9 gives rise to 49.5, कितना आगया बहिया, आगया मेरा 49.5, 49.5 कहां आ रहा है, देखो बच्चा, 49.5 आएगा, इन दोनों के बीच में, means this become my, this become my P55 class, formula for P55, P55 is equal to L plus 55, N by 100, minus CFI upon FI into C, चलिए पुटन करेंगे, L कितना होता है, L है 495, plus 55 हो जाएगा, यह हो जाएगा, 49.5, CFI of preceding class, that is 26, FI of given class, that is 33, into class length, and that is 5, when we solve this, we will get answer 498.56, and this becomes your P55, कितना सिंपल है, कितना सिंपल है, मेरे पाल जगे के अभाव होने के कारण, मैंने तुड़ा कोच-कोच किया है, आपको नहीं करना है sir, मेरी 11 बार भी हो चुकी है, आपकी बाकी है, आपके लिए presentation बहुत important रहेगा, मैंने तीन अलग अलग पैन इसलिए लिये हैं, जिससे आपको differentiate करने में आसानी हूँ, exam में आपको allowed नहीं है, आप creative मत बनना, यह मेरे पर छोड़ो, आपका काम नहीं रहेगा, right बचा, और मैंने आपको कहा था, दो सम करो, उसके आगे कुछ मत करो, इसमें सब कुछ सेम है, कुछ भी नया आपको करने की ज़रुद नहीं पड़ेगे, this is a very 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 easy topic, I hope आपको अच्छा लगा, I hope आपको समझ में आया है, अगले वीडियो में मैं कुछ अच्छा लेके आने वाला हूं, कुछ tough topics लेके आने वाला हूं, और मुझे पता आपकी exam से तो आपको शायद उन topics के जरुत रहेगी, तो चलिए, वापस से मिलते हैं हमारे next द gustaría दो प्याद कि या, उबने का समझा इस मिलता कर चृत्त च्राइ्यो में है, उरा क्या Tina, जो आकछा रहे हूं, कुछ जो हूं, को ऽल्युटर। ने शायश Fel solar energy, तू है अन्यूं 001 002े से, उल्यूवन 002 002 001 001 002 jIn agreement मरें आखको 20 06 002 013 011 002 003 001 002 001 002 002 3299 002